हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग इस वीडियो में देखते हैं kotak 811 account आप कैसे ओपन करेंगे Zero Balance. तो देखते हैं हम लोग इस वीडियो में क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो हम लोग कवर करेंगे 811 account कैसे ओपन करते हैं, व्हाट्सअप बैंकिंग कैसे करेंगे, मोबाइल ऐप बैंकिंग एम पिन कैसे करेंगे क्रिएट, एंड लाइव ट्रांजेक्शन करके बताऊंगा I M P S, N E F T, U P I and chequebook request कैसे करते हैं, debit card के लिए रिक्वेस्ट कैसे करते हैं, ए टी एम पिन जनरेट कैसे करते हैं, and online net banking user name password कैसे करते हैं, debit card इंटरनेशनल यूज़ करने के लिए क्या करना पड़ता है, debit card ब्लॉक अनब्लॉक कैसे करें, debit card और cheque book की मैं अनपैकिंग करूंगा जो कि मुझे आया था एक हफ्ते बाद। तो चलिए शुरू करते हैं। कोटक की साइट ओपन करते हैं हम लोग और यहाँ पे क्लिक करेंगे 811 सेविंग अकाउंट, अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं। तो वीडियो के वाई सी सिर्फ होती है ten A M to six P M Monday to Saturday. तो अगर आप इस टाइम के बीच में कॉल नहीं कर रहे हैं, किसी और टाइम पे कर रहे हैं ये प्रोसीजर, तो आपको कंटिन्यू विदाउट वीडियो के वाई सी पे क्लिक करना पड़ेगा और बाद में के वाई सी आप किसी भी ब्रांच में जाकर आप कर सकते हैं। और अगर आप टेन टू सिक्स के बीच में ये प्रोसीजर कर रहे हैं तो आपको ये ऑप्शन आएगा जिसमें आपके सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास रखने पड़ेंगे, आपका Aadhar Card, आपका Pan Card, एक ब्लैंक पेपर में आपको साइन करना पड़ेगा, बैकग्राउंड होना चाहिए वाइट बैकग्राउंड और प्रॉपर विजिबल होना चाहिए, लाइट प्रॉपर होनी चाहिए वहाँ पे, और प्रॉपर इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए ताकि ये पूरा प्रोसीजर आसानी से हो पाए। तो वो चीज़ें यहाँ लिखी हुई हैं, रिक्वायरमेंट क्या है इसके लिए। तो मैंने ये सेलेक्ट किया था, टेन टू सिक्स के बीच में मैं कर रहा था प्रोसीजर, तो मैंने वीडियो के वाई सी के थ्रू मैं जा रहा हूँ। तो देखिए फॉर्म ओपन अप हुआ है, यहाँ पे आपका पूरा नाम, mobile number, email address enter करना पड़ेगा। तो मैंने एंटर कर दिया है और दोनों ऑप्शन को मैंने टिक कर दिया है। अब ओपन नाउ पे क्लिक करते हैं। जैसे आप ओपन नाउ पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आएगा जो आपने नंबर दिया है, और यही नंबर आपका बैंक भी सेव हो जाएगा। तो जो नंबर आपने दिया था उस पर एक ओ टी पी आया है, उस ओ टी पी को आप यहाँ एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट के बाद आपको ऑप्शन आएगा do you agree to use your Aadhaar card, definitely आपको येस करना पड़ेगा।
तो यहाँ Aadhar card, Pan Card number enter करने के बाद नेक्स्ट करेंगे और जैसे ही नेक्स्ट करेंगे आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को भी एक्सेप्ट करके कंटिन्यू करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपके फ़ोन पे एक ओ टी पी आएगा जो Aadhar Card से लिंक है, उसको एंटर करना पड़ेगा आपको। एंटर करने के बाद नेक्स्ट करेंगे, आपका पूरा एड्रेस यहाँ शो करेगा, पूरा एड्रेस जो Aadhar Card में वो शो करेगा। फिर आपकी फ़ोटो यहाँ शो करेगी और आपको ऑक्यूपेशन, एनुअल इनकम जो भी आपका है वो यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा, मैरिटल स्टेटस सब करने के बाद फादर्स नेम, मदर्स नेम और जेंडर, अपना डेट ऑफ बर्थ अपने आप ले लेगा वहाँ से। फिर इसको ओके करेंगे, नेक्स्ट करेंगे तो नॉमिनी आपको ऐड करने के लिए पूछा जाएगा। नॉमिनी आपको ऐड करना है या नहीं करना है ये आपके ऊपर है। मैंने इसको बाद में करने का किया था सेलेक्ट और मेरा पूरा इन्फॉर्मेशन शो कर रहा है यहाँ पे जो मैंने फिलअप किया अभी जस्ट। इसको कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करने के बाद सारे को टिक कर देंगे आप। मोबाइल बैंकिंग चाहिए आपको व्हाट्सअप से, सबको टिक कर दीजिए आप, फिर उसको ओके करें। फिर यहाँ पे आ रहा है एक्सेप्ट कर लीजिए टर्म्स एंड कंडीशंस को। यहाँ पे सारे ऑप्शंस को आपको फिर से टिक करना पड़ेगा।
सारे टर्म्स एंड कंडीशंस को आप टिक कर लेंगे और इसको फिर से इसको एक्सेप्ट करें और एक्सेप्ट करके देखिए यहाँ पे आता है ऐड कम्युनिकेशन एड्रेस। तो आपको जहाँ आप प्रेजेंट में रहते हैं वो एड्रेस आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। तो पूरा एड्रेस यहाँ पे आप एंटर कर दीजिए जहाँ पे आपका debit card और cheque book आएगा और इसको टिक कर दें। टिक करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे तो अभी आप वीडियो के वाई सी के लिए प्रोसेस शुरू हो चुका है, इसको कंटिन्यू कीजिए। और वीडियो के वाई सी के लिए ध्यान रखिए, आपको लोकेशन, माइक्रोफोन, कैमरा ऑन रखना है। आपको ये गूगल क्रोम की सेटिंग में जाके इसको ऑन करेंगे, अलाउ करेंगे। मेरा अलाउड नहीं था, इस वजह से मेरा वीडियो के वाई सी नहीं हो पाया और मैंने बहुत ट्राई किया, मेरा सेशन टाइम आउट हो गया था। मैं आपको बता रहा हूँ वो गलती ना करें, आपके फ़ोन में सेटिंग में ऑप्शन ऑफ रहता है, माइक्रोफोन, लोकेशन और कैमरा, इन तीनों को आपको ऑन रखना है। देखिए मैं जाके दिखा रहा हूँ आपको कैसे कैसे मैंने जाके वहाँ पे इसको ऑन किया वन बाय वन और अलाउ करना पड़ता है, तब भी अलाउ करते करते बहुत टाइम चला गया था, तो मेरा वीडियो के वाई सी नहीं हो पाया था। मैं अभी लोकेशन ऑन करके दिखा रहा हूँ। तो लोकेशन एक्सेस आपका ऑन रहना चाहिए आपके साइट सेटिंग्स में जाके। और देखिए लोकेशन एरर आ रहा है, लोकेशन ट्रैक नहीं कर पाया। तो मैंने सब सेटिंग करने के बाद मैंने ओके किया, फिर इसने एक्सेप्ट किया लोकेशन और जैसे ही ओके करने के फिर से वापस कह रहा है कंटिन्यू करने के लिए वीडियो के वाई सी की, तभी इन्फॉर्मेशन आ रही है आपको सारी चीज़ चाहिए, Aadhar Card, Pan Card, आपका फ़ोन, एक वाइट पेपर, ब्लैक पेन और कनेक्शन प्रॉपर होना चाहिए आपके फ़ोन में। और जैसे आप करेंगे एजेंट बैठा है वहाँ पे, उसकी तरफ से वीडियो के वाई सी स्टार्ट हो गई है। तो अब स्टार्ट वीडियो कॉल करेंगे, वीडियो के वाई सी करेंगे तो आपका माइक्रोफोन और कैमरा ऑन रहना चाहिए। साइट सेटिंग में जाके आप देख लीजिए, गूगल, गूगल क्रोम में सेटिंग में ऑप्शन रहता है ये। तो मेरा ऑन नहीं था, मैंने उसको ऑन करने के लिए फिर वापस मैं गया यहाँ से और मुझे काफ़ी टाइम लगा। देखिए गूगल क्रोम मैंने ओपन किया, उसकी सेटिंग में गया माइक्रोफोन परमिशन के लिए, यहाँ पे डिनाई किया हुआ, उसको मैंने अलाउ किया और फिर इसमें कैमरा भी ऑफ था। तो साइट सेटिंग में जाके आप देखेंगे सेटिंग में कैमरा भी ऑफ था, उसको मैंने ऑन किया। और ये सब करते करते मेरा सेशन टाइम आउट हो चुका था, जिसकी वजह से मेरा के वाई सी नहीं हो पाया, वीडियो के वाई सी नहीं हो पाया और इसके लिए मुझे ब्रांच विजिट करना पड़ा के वाई सी के लिए। नेक्स्ट डे मैं ब्रांच गया, वहाँ जाके मैंने के वाई सी कराया और दो तीन मिनट लगे के वाई सी करने में। आपका सिग्नेचर लिया गया और Aadhar Card, Pan Card से आपको बायोमेट्रिक, आपका फिंगरप्रिंट से वो के वाई सी हो गया। अब मैं बता रहा हूँ आपको व्हाट्सअप बैंकिंग कैसे करना है। तो व्हाट्सअप बैंकिंग के लिए आपको व्हाट्सअप पे अब जैसे आप अकाउंट ओपन करते हैं, व्हाट्सअप से मेल आपको मैसेज आता है, तो यहाँ पे आपको जैसे ही मैसेज आएगा कि thank for thank you for registering आपका आ रहा है ऑप्शन, तो ओपन करके आप देखें यहाँ पे सारे ऑप्शन आ रहे हैं। आप हेल्प लिखेंगे, हेल्प लिख कर आपको सारे ऑप्शन आ जाते हैं यहाँ पे। तो आप बैलेंस चेक करना, बी ए लिखेंगे तो बैलेंस शो करेगा आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है। और इसमें आपको लास्ट थ्री ट्रांजेक्शन देखने के लिए फिर से हेल्प लिखना पड़ेगा और हेल्प लिख के वापस से मेन्यू आएगा और उसमें टी एक्स एन लिखेंगे तो आपका लास्ट, उसके बाद आपको फोर डिजिट का अकाउंट नंबर, आपको लास्ट जो अकाउंट नंबर है उसका लास्ट फोर डिजिट एंटर करना पड़ेगा। तो आप जैसे आप एंटर करेंगे last four digit account number, आपका वो लास्ट थ्री ट्रांजेक्शन दिखा देगा। और इसके बाद अगर आपको अपना सी आर एन नंबर जानना है, पहली चीज़ तो आपको आपको सी आर एन नंबर नहीं पता होगा कि वीडियो के वाई सी प्रॉपर नहीं हो पाई है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं हो पाया है, तो आपको मैसेज आता है व्हाट्सअप के थ्रू ही। तो व्हाट्सअप पे ही आप यहाँ पे हेल्प लिखेंगे, हेल्प लिखते ही ऑप्शन आ रहा है बैंक अकाउंट नंबर वन कीजिए एंटर। सो नंबर जैसे आप नंबर वन एंटर करेंगे तो उसमें आपको नंबर सिक्स पे देखिए नो माई सी आर एन का ऑप्शन आ रहा है, आप इसको क्लिक करेंगे नो माई सी आर एन। जैसे आप ये नो माई सी आर एन पे क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ से आपका सी आर एन नंबर के लिए कहा जाएगा, एक एस एम एस करना होगा सी आर एन लिखकर। जो मोबाइल नंबर दिया गया है nine nine seven one zero five six seven six seven पे, इस पर आपको मैसेज करना पड़ेगा अपना C R N number, C R N लिखकर। तो आपके एस एम एस के through C R N number आपके फ़ोन पे आ जाएगा और उस सी आर एन नंबर को लेकर आप फ़ोन बैंकिंग ऐप पे जाके लॉगिन कर सकते हैं। देखिए मेरा C R N number show कर रहा है यहाँ पे, जो नंबर जो मुझे मैसेज आया है वहाँ से कोटक से। अब मैं जा रहा हूँ आपको दिखाने के लिए मोबाइल ऐप बैंकिंग कैसे लॉगिन करेंगे आप, एम पिन कैसे क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा Kotak eight one one and mobile banking app. जैसे आप इंस्टॉल करेंगे, इसको ओपन करेंगे, आपको पहली चीज़ आपको C R N number enter करना पड़ेगा। तो यहाँ पे दो ऑप्शन आ रहे हैं, click here to log in, इस पर क्लिक करना आपको। यहाँ पे आपको एंटर करना पड़ेगा enter C R N number. C R N number enter करने के बाद आपको ये पेज ओपन होगा, mother's full name, PAN card और डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करना पड़ेगा। यहाँ पे सबमिट करेंगे ये एंटर करने के बाद, और सबमिट करने के बाद आपको सेट एम पिन और कंफर्म एम पिन, तो आपको सिक्स डिजिट कोई भी एम पिन सेट करना पड़ेगा। आपके फ़ोन में ओ टी पी आएगा, ओ टी पी अपने आप एक्सेप्ट हो जाएगा और फिर ये एक्सेप्ट होने के बाद आपका एम पिन नंबर सेट हो जाएगा। मैसेज आ जाएगा आपको कोटक से कि आपका एम पिन सेट हो चुका है और ये अपने आप लॉगिन हो जाएगा। फिर आपका फेस यहाँ पे फ़ोटो शो करेगी। अगर आप चाहते हैं कि अपना फ़ोटो अपलोड करना, आप फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं गैलरी से, या फोटो क्लिक करके कैमरे से तुरंत वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, या इसको एम्प्टी भी छोड़ सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो मैंने कोई फ़ोटो एंटर नहीं किया था, मेरा C R N number, account account name show कर रहा है मेरे नाम से, वो शो कर रहा है। नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे, नेक्स्ट करते ही आपको पूछा जाएगा ऑप्शन फिंगरप्रिंट का। तो अगर आप चाहते हैं आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट रहे तो आप इसको येस करें, और इसके लिए आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट लॉक लगा रहना चाहिए, आपका फ़ोन फिंगरप्रिंट वाला होना चाहिए जिससे आप फिंगरप्रिंट से एक्सेस करके इसको अनलॉक कर सकते हैं। तो इसको मैंने येस किया था, हाँ मुझे फिंगरप्रिंट चाहिए, तो येस करेंगे। और ध्यान रखें ट्रांजेक्शन पे आपको फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा, कोई पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको वहाँ एम पिन नंबर ही डालना पड़ेगा, उस टाइम पे आपको नहीं एक्सेप्ट करेगा। सिर्फ ये फिंगरप्रिंट आप अनलॉक करने के लिए करेंगे, लॉगिन करने के लिए करेंगे, ट्रांजेक्शन के लिए आपको एम पिन ही डालना पड़ेगा। तो मैंने इसको येस किया फिंगरप्रिंट। जैसे आप येस करेंगे यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस आ जाएंगे, इसको I agree करेंगे। तो I agree पे क्लिक करते ही ये एक्टिवेट होना शुरू हो रहा है, एक्टिवेटिंग दिखा रहा है देखिए यहाँ पे। तो ये एक्टिवेट हो जाएगा मेरा एम पिन यहाँ पे, ये फिंगरप्रिंट एक्टिवेट हो जाएगा मेरा यहाँ पे। तो देखिए मैसेज आ गया, biometric authentication is enabled now. मेरा आई मोबाइल पे, मोबाइल पे ये ऐप पे एक्टिवेट हो चुका है फिंगरप्रिंट। अब नेक्स्ट टाइम जब भी लॉगिन करूँगा सिर्फ फिंगरप्रिंट से ही मेरा ये लॉगिन हो जाएगा। तो मैं इसको ओके करता हूँ यहाँ पे। जैसे आप ओके करेंगे पहला ये लॉग आउट होगा और वापस से लॉगिन पेज ओपन अप हो जाएगा। तो आपको लॉगिन करने के लिए अपना फिंगरप्रिंट जैसे आप टच करेंगे ये लॉगिन हो जाएगा, अपने आप खुलकर ओपन हो जाएगा। आपका मोबाइल बैंकिंग का होम पेज ओपन हो चुका है यहाँ पे। देखिए आपको पूरा वो शो कर रहा है eight one one Kotak eight one one account activity statement, आप सबको यहाँ चेक कर सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ मेरा बैलेंस जीरो, देखिए यहाँ पे जीरो डॉट जीरो जीरो ये बैलेंस है और साइड में लेफ्ट साइड पे अकाउंट नंबर लिखा हुआ आ रहा है।
तो यहाँ पे जैसे आप ओपन करते हैं, यहाँ पे सारे ऑप्शन आते हैं आपको C R N I F S C code, account number, U P I handle सब आता है यहाँ पे। और अगर आपको चेकबुक चाहिए तो आपको आफ्टर के वाई सी यहाँ पे ऑप्शन आएगा रिक्वेस्ट फॉर चेकबुक का, अभी नहीं आ रहा है वो ऑप्शन, अभी बुक एंड अपॉइंटमेंट आ रहा है, यानी कि के वाई सी नहीं हुई है अभी। और साइड में ऊपर वर्चुअल डेबिट कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, अभी मेरा डेबिट कार्ड नंबर भी नहीं शो कर रहा है। जैसे एक दिन के बाद ट्वेंटी फोर आवर्स में वर्चुअल यहाँ डेबिट कार्ड में नंबर शो करता है, सी वी भी शो करने लगता है। अब बता रहा हूँ ट्रांजेक्शन करके आपको कैसे कोई आप पैसे ट्रांसफ़र करेंगे। मैं बिल पे कर रहा हूँ, देखिए यहाँ बिल पे मैं गया, जैसे आप ओपन करेंगे यहाँ पे ऑप्शन आता है कि आप किस बिल को पे करना चाह रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी बिल है, मोबाइल बिल है, प्रीपेड है, डी टी एच है, क्रेडिट कार्ड है। मैं इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करने जा रहा हूँ। देखिए मैंने ओपन अप किया, अकाउंट नंबर एंटर करके पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गया। जो मेरी बिजली का बिल आता है जिस कंपनी का है वो नाम, नंबर और उसका अकाउंट नंबर मैंने एंटर किया, बिल शो कर रहा है, मैं उसको पे कर रहा हूँ। कंफर्म पे पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे, बहुत आसानी से बिल पे होता है यहाँ पे। जैसे आप कंफर्म एंड पे करेंगे आपका यहाँ पे बिजली का बिल, देखिए यहाँ पे तुरंत बिजली का बिल पे हो चुका होगा। ये देखिए, अब इस बिलर को आप चाहते हैं बार बार एंटर नहीं करना, एक ही बार चाहते हैं तो आप सिर्फ ऐड टू रजिस्टर बिलर कर दीजिए। यहाँ पे आपका ऐड टू रजिस्टर बिलर में ये ऐड हो जाएगा, यानी कि नेक्स्ट टाइम जब भी आपको बिल पे करना होगा सिर्फ आप यहाँ पे आएंगे माई बिल पे और माई बिलर्स पे आप क्लिक करेंगे, आपका वहाँ से बिजली का बिल पे हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बहुत सारे बिलर्स ऐड कर सकते हैं। बिजली का बिल है, फ़ोन का बिल है और नेट का बिल है, इंटरनेट का बिल है, जो भी आपको लग रहा है बिल पे करना है, सब सब माई बिलर्स में ऐड कर लीजिए, आप वन बाय वन पे कर सकते हैं। बहुत आसानी से सारे बिल आप मंथली पे कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ऑटो डेबिट का भी ऑप्शन आता है, बट आप उसको हाइड रखिए, ऑटो डेबिट ऑन मत रखिए, तो आपको हर महीने अपने आप पैसे नहीं कटेंगे, आपको खुद पे करना पड़ेगा। यहाँ से लॉग आउट करने के लिए साइड पे लेफ्ट साइड पे क्लिक कीजिए और नीचे लॉग आउट है उसको ओके करें, लॉग आउट आपका हो जाएगा यहाँ से। और अब देखिए request for cheque book and physical debit card कैसे करेंगे आप रिक्वेस्ट, तो आप लॉगिन करें अपने मोबाइल ऐप पे। जैसे आप लॉगिन करते हैं फिंगरप्रिंट या एम पिन से आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करते ही यहाँ पे बैलेंस देख सकते हैं और 811 पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपको ऑप्शन खुलेगा, होम पेज यहाँ पे आएगा, C R N I F S C code, account number, U P I handle, नीचे आ रहा request for a cheque book. तो इसके पैसे कटते हैं। आप साइड में वर्चुअल डेबिट कार्ड के बगल में ऑप्शन है गेट वन, आप वहाँ से फिजिकल डेबिट कार्ड आप वहाँ से ले सकते हैं। तो देखिए मैं दिखा रहा हूँ, दो सौ चौंतीस रुपये मेरे कटे हैं सिर्फ ए टी एम के, पूरे एनुअल कटा है ये, और एटी एट रुपीज़ कटे हैं चेकबुक के। ट्वेंटी फाइव पेजेस का चेकबुक आया था मेरे घर पे और दोनों एक हफ्ते के अंदर मेरे घर पे आया था। आप मनी कैसे ट्रांसफ़र करेंगे अपने बेनिफिशियरी को, यानी कि जो आपके घर वाले या कोई भी जिसको आपको पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, आप उनको पहले बेनिफिशियरी में ऐड कीजिए। ट्रांसफ़र पे क्लिक करें यहाँ पे, तो ट्रांसफ़र जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पे ऑप्शन आता है बेनिफिशियरी एंड वीपीए का, उस पर आप क्लिक करेंगे। बेनिफिशियरी एंड वीपीए मतलब UPI आईडी पे भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं यहाँ से, उसको पहले ऐड करना पड़ेगा आपके बेनिफिशियरी में। तो जैसे आप बेनिफिशियरी एंड वीपीए पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ऐड बेनिफिशियरी का, तो आप ऐड बेनिफिशियरी पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे आप ऐड बेनिफिशियरी पे क्लिक करते हैं आपको उसका बैंक अकाउंट नेम करना सेलेक्ट, उसका I F S C code करना है, उसका account number, confirm account number, nick name को भी डाल सकते हैं आप। फिर अकाउंट होल्डर नेम डालेंगे आप यहाँ पे। ये डालने के बाद जैसे कंटिन्यू करेंगे आपको ओ टी पी आएगा और वो आपका ऑप्शन एक्टिवेट हो जाएगा, वो बेनिफिशियरी एक्टिवेट हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको पे कैसे करना है। तो वापस जाता हूँ मैं आपको, ऊपर देखिए सेंड मनी का ऑप्शन आ रहा है, उसको आप क्लिक करेंगे सेंड मनी पे। जैसे आप सेंड मनी पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है वन टाइम पेमेंट है, सेंड टू माई बेनिफिशियरी। तो आप सेंड टू माई बेनिफिशियरी भी कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं जो मैंने ऐड कर रखे हैं बेनिफिशियरी। किसी भी एक बेनिफिशियरी में मैं टेस्ट करके दिखाता हूँ आपको। उसको ओके किया और मैं कुछ अमाउंट ट्रांसफर कर रहा हूँ अराउंड हंड्रेड रुपीज़ का। तो यहाँ पे जो भी आपको अमाउंट ट्रांसफर करना है वन डबल जीरो यहाँ पे एंटर कर दीजिए, जो भी आपको अमाउंट ट्रांजेक्शन करना है यहाँ पे। तो इसको जैसे आप ओके करते हैं, आप कोई भी रिमार्क्स डाल सकते हैं कि माई ट्रांसफ़र कुछ भी या टेस्ट या कुछ ऐसा डाल के आप रिमार्क्स या उसको लीव भी कर सकते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे ऑप्शन आएगा I M P S N E F T का। तो आपको I am P S करना है तो I am P S कर सकते हैं, N E F T. First twenty transaction free मिलेंगे आपको, बाकी उसके बाद चार्ज लगेंगे आपको। आप साइट पे जाके पढ़ सकते हैं कितना चार्ज लगता है। और इसको कंफर्म एंड पे पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो ये आप यहाँ पे फिर अपना एम पिन नंबर डाला जाएगा। यहाँ पे फिंगरप्रिंट से काम नहीं चलेगा, आपको एम पिन नंबर डालना ही पड़ेगा, सिक्स डिजिट एम पिन नंबर, यही आपका ट्रांजेक्शन पासवर्ड है। और यहाँ से आप पेमेंट सक्सेसफुल दिखा रहा है, उसको पेमेंट ट्रांसफर हो चुका है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे शो कर रहा है। अब एटीएम पिन कैसे जनरेट करते हैं वो देखते हैं। तो एटीएम पिन के लिए भी आपको होम पेज पे आना पड़ेगा, नीचे सर्विस रिक्वेस्ट पे क्लिक करना पड़ेगा, debit card पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे debit card पे गए, ऊपर ऑप्शन आ रहा है रीजनरेट पिन का, तो उसको जैसे आप क्लिक करेंगे रीजनरेट पिन, तो यहाँ से आपको ओटीपी आएगा और लॉगिन करके आप इसको कर सकते हैं, आपका पिन जनरेट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये एम पिन नंबर डाल के आप यहाँ से भी कर सकते हैं, पिन जनरेशन हो जाएगा आपका यहाँ पे। अब debit card activation deactivation, suppose आप चाहते हैं डेबिट का कोई और यूज़ ना करे मेरे एब्सेंट में, तो आप इसको डीएक्टिवेट कर सकते हैं। कार्ड स्टेटस अभी ऑन है, यानी कि सब यूज़ कर सकते हैं, आप भी यूज़ कर सकते हैं। इसको ऑफ कर देंगे, आप भी इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे एटीएम पे। इसको ऑन रखेंगे तो ऑन रहेगा, ये ऑफ रखेंगे तो ऑफ हो जाएगा। और इंटरनेशनल यूसेज को भी ऑन ऑफ कर सकते हैं ताकि कोई और यूज़ ना कर पाए। इंटरनेशनल अगर आप पेमेंट कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो कोई भी ऑन यूज़ नहीं कर सकता। आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं अपने हिसाब से। सबमिट कर देंगे, वो ऑफ हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा और आपको मैसेज भी आ जाएगा कि आपका ऑन हो चुका है। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ debit card इंटरनेशनल कैसे यूज़ करते हैं। यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है इंटरनेशनल यूसेज का, उसको जैसे आप ऑन रखेंगे तो पेमेंट कर सकते हैं, ऑफ रखेंगे तो पेमेंट ऑफ हो जाएगा। मेरा ऑफ था, मैंने इसको ऑन करके पेमेंट किया था। अब मैं वापस इसको ऑफ कर रहा हूँ। जैसे आप इसको ऑफ करेंगे, आपसे कंफर्म करने के लिए कहा जाएगा, सबमिट करने के लिए। सबमिट जैसे आप करते हैं यहाँ पे आपको कंफर्म करने के लिए फिर से पूछा जाएगा कि आप इंटरनेशनल पेमेंट नहीं कर सकते, इसको ऑफ कर दिया तो आप ओके करेंगे। जैसे आप इसको ओके करेंगे आप, तो आपका कोई भी इंटरनेशनल पेमेंट नहीं हो पाएगा। कोई कहीं से भी आपने अगर सब्सक्रिप्शन ले रखा है, कुछ भी ले रखा है, तो ऑटोमेटिक डिडक्ट नहीं होगा ये। तो आप इसको ऑफ ही रखें इंटरनेशनल यूसेज को। इसको आप ऑनलाइन आप ऐप परचेज कर रहे हैं, कुछ भी आप ले रहे हैं सब्सक्रिप्शन, उसके लिए ये ज़रूरी होती है इंटरनेशनल यूसेज आप रख सकते हैं इसको ऑन। और देखिए मैंने एक ऐप पे पे किया था इंटरनेशनल यूसेज पे, तो ये देखिए जूम ऐप पे मैंने पे किया था यूएस वेबसाइट पे, तो इतने रुपये मेरे डिडक्ट हुए हैं। अब UPI ट्रांसफ़र कैसे करते हैं देखते हैं। UPI के लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे होम पेज पे, नेक्स्ट साइड में ऑप्शन आ रहा है ट्रांसफ़र मनी पे, उसमें एम पिन एंटर करें और जैसे आपने बेनिफिशरी भी किया था वैसे यहाँ UPI पे भी करना है। तो यहाँ पे आपको एक सिंगल दिखा रहा हूँ वन टाइम पेमेंट करके, सेंड मनी पे क्लिक करें और नीचे वहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है वन टाइम ट्रांसफ़र का, तो आप वन टाइम ट्रांसफ़र करें, एक ही बार आपको करना है, बार बार महीने का नहीं ट्रांसफ़र करना आपको। तो यहाँ पे यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस आ रहा है, इसको जैसे आप ओपन अप करते हैं तो यहाँ पे आपको डिटेल्स मांगी जाएगी आपसे, जिस पे आपको ट्रांसफ़र करना है, जो भी आपका UPI है, जैसे कोई भी A B C D at Kotak, A B C D at I I C I C I, तो वो उनका U P I I D आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए, जो आपको UPI I D पे पैसे ट्रांसफ़र करने हैं। गूगल पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे आप उनका U P I I D enter कर दीजिए और जैसे आप एंटर करेंगे अपना अमाउंट एंटर करें, कितना अमाउंट आपको ट्रांसफ़र करना है वहाँ पे, और कोई रिमार्क्स डाल दीजिए आप कि किस लिए आप कर रहे हैं, और इसको आप ओके कर दीजिए। जैसे आप ओके करेंगे यहाँ पे और कंफर्म पे पे क्लिक करेंगे, वो अमाउंट उनको पे हो जाएगा इंस्टेंटली। इसके लिए आपको एम पिन नंबर फिर से डालना पड़ेगा और पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। तो UPI I D भी आपको सब मिला के, चाहे U P I, N E F T, I M P S मिला के आपको 20 ट्रांजेक्शन ही मिलते हैं। पहले 20 ट्रांजेक्शन महीने के मिलते हैं, इसके बाद चार्जेबल हैं। तो बहुत ध्यान से ट्रांजेक्शन करें। और ये देखिए आप, ये पैसे उनको मिल गए हैं।
तो हम लोग देखते हैं अपनी UPI आईडी को कैसे चेंज करेंगे। जो भी आपका UPI आईडी मिलेगा, आपका फ़ोन नंबर रहेगा एट द रेट कोटक, ये आपका UPI आईडी रहता है बाय डिफ़ॉल्ट। इसको आप चेंज करने के लिए आप ओपन करेंगे होम पेज, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ट्रांसफ़र मनी का। जैसे आप ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे यहाँ पे ऑप्शन आएगा बेनिफिशियरी एंड वीपीए, इसको क्लिक करें, यहाँ पे आ रहा है मैनेज वीपीए। जैसे आप मैनेज वीपीए पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ऊपर ऑप्शन आ रहा है क्रिएट न्यू UPI आईडी। जैसे आप ये ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं, आप कोई भी अपना न्यू UPI आईडी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं और उसका अवेलेबिलिटी चेक कर सकते हैं क्या वाकई में अवेलेबल है या नहीं है, और फिर आप क्लिक करेंगे क्रिएट UPI आईडी, UPI आईडी क्रिएट हो जाएगा।
तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो ऑनलाइन नेट बैंकिंग से आप कैसे यूज़र नेम एंड पासवर्ड करेंगे क्रिएट। उसके लिए आपको अपने डेस्कटॉप पे या अपने गूगल क्रोम पे Kotak dot com site open करनी पड़ेगी। साइट ओपन करते ही C R N number enter करना पड़ेगा। C R N number enter करने पर फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करेंगे आपको वहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, आपका हाफ पासवर्ड सेंड किया जाएगा।
उस हाफ
पासवर्ड को सेंड करने के बाद आपको एक अपना पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, 6 लेटर्स का पासवर्ड, दोनों कंबाइन करके आप पासवर्ड एंटर करेंगे। तो फिर जैसे आप पासवर्ड एंटर करते हैं यहाँ पे, तो आपको फिर एक नया पासवर्ड क्रिएट करने के लिए कहा जाएगा। तो आप यहाँ पे एक नया पासवर्ड कर सकते हैं क्रिएट, और जैसे ही नया पासवर्ड आप करेंगे create, enter the current password जो आपने बनाया है, दोनों का मिलाकर पासवर्ड हाफ और हाफ, और फिर अपना नया पासवर्ड एंटर करके आप नेक्स्ट पेज पे करेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है आपको 4 क्वेश्चंस को आंसर कर रहे हैं, सिक्योरिटी क्वेश्चन, ताकि आप अगर पासवर्ड भूल जाएँ फ्यूचर में तो आप वहाँ से आप इसको एंटर करके वापस से लॉगिन कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से कोई भी यहाँ एक यूज़र नेम सेट कर सकते हैं। ये सी आर एन नंबर से डिफरेंट होगा, सी आर एन नंबर आपका अलग रहता है। यहाँ पे आपको यूज़र नेम एंटर करना है, आप कुछ भी अपना नाम और नंबर लेकर यहाँ पे आप कुछ भी करके कॉम्बिनेशन करके आप यूज़र नेम सेट कर सकते हैं। यहाँ पे सेट करने के बाद जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका ये पेज लॉगिन हो जाएगा, आपका इंटरनेट बैंकिंग लॉगिन हो जाएगा। देखिए होम पेज शो कर रहा है, यहाँ पे पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, सारा अकाउंट आपका शो कर रहा है यहाँ पे। तो इस तरीके से आप user name and password create कर सकते हैं अपना कोटक वेबसाइट पर जाकर, और आपका पूरा अकाउंट डिटेल यहाँ पे शो कर रहा है।
तो मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन ऑलमोस्ट बता दी है कैसे सब कुछ करना है। अब एक हफ्ते बाद, अराउंड सेवन डेज़ के बाद चेकबुक और मेरे पास debit card मैंने घर पे आए। देखिए इसकी पैकेजिंग कैसी है, बहुत अच्छी पैकेजिंग है, रेड कलर में काफ़ी अच्छा दिख रहा है ये। अनपैक करके दिखाता हूँ कैसा है इसके अंदर है। ये देखिए चेकबुक आया है इसमें, ट्वेंटी फाइव चेकबुक्स हैं इसमें और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और ये debit card है मेरा, तो इसको दिखाता हूँ आपको ओपन करके किस तरीके का debit card है ये। इसमें काफ़ी अच्छा debit card आया है इसमें और इस तरह से पैकेट में है ये पैक और इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसा है ये। इसमें लिखा हुआ भी है कोटक ड्रीम ड्रीम डिफरेंट और इसका पिन जनरेट मैंने आपको पहले बता दिया के टी एम पिन कैसे चेंज करते हैं वो आप देख लीजिए पहले। सर्विसेज में जाकर debit card से वहाँ से आप पिन जनरेट कर सकते हैं। तो पिन आपके पास पहले ही होगा और एटीएम अभी आया, इसमें पिन, इसमें पिन नहीं रहता है, इसमें सिर्फ एटीएम होगा। और ये देखिए इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं और ये एटीएम है यहाँ पे, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का एटीएम है। और मैं आपको बस दिखा रहा हूँ एक ओवरव्यू। वीज़ा कार्ड है ये, kotak 811 लिखा हुआ है इसके ऊपर, ड्रीम डिफरेंट, और काफ़ी इसके नंबर्स उभरे हुए हैं, ऊपर से दिख रहे हैं नेम, काफ़ी अच्छा लग रहा है सिल्वर में है। ये देखिए डेली इसका लिमिट जो दिया गया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आप एटीएम से विड्रॉल कर सकते हैं और one lakh around daily purchase limit है इसकी। तो ये एटीएम कार्ड की लिमिट है इसमें। तो मैंने आपको इस पूरे वीडियो में ऑलमोस्ट सारी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी है और जिस तरीके से आप अकाउंट ओपन करना है शुरुआत से लेके एंड तक, कैसे आप पिन वगैरह वेरीफाई करेंगे, ऑनलाइन बैंकिंग कैसे करेंगे, मोबाइल बैंकिंग कैसे करेंगे, व्हाट्सअप बैंकिंग, तो आई थिंक आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो ऐसे ही मैं और भी हेल्पफुल वीडियोस आपके लिए बनाता रहूँगा जिससे आपकी काफ़ी हेल्प हो पाए। तो ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.